नमस्कार, स्वागत है आपका oman news Hindi में एक बार फिर से। कोविड-19 का संक्रमण सल्तनत में बढ़ता ही जा रहा है। हालांकि पिछले महीने में लॉकडाउन भी किया गया, रात के समय सख्त लॉकडाउन किया गया, व्यापारिक गतिविधियों को बंद किया गया, जितना भी रूल है सब अप्लाई कर दिया गया, लेकिन जो कोविड महामारी है जब तक लॉकडाउन रह रहा है तब तक ही संक्रमण का दर कम रह रहा है। अभी इस समय नॉर्मल गतिविधियों को ओपन किया गया तो जो संक्रमण है वो 1000 के ऊपर पहुँच गया। पिछले 24 घंटे में ministry of health ने बताया कि 1041 नए मामले दर्ज हुए हैं और 11 लोगों की दुखद मृत्यु हुई है। सल्तनत में 104 रोगियों को हॉस्पिटल में पिछले 24 घंटे में आवश्यकता पड़ी है कि उनको हॉस्पिटल में एडमिट किया जाए। टोटल रोगियों की संख्या 2,17,224 हो गई है और 1,99,960 लोग पूरी तरह से इस महामारी से ठीक हो गए हैं, लेकिन मरने वालों का आंकड़ा 2345 तक पहुंच गया है। वर्तमान में जो अस्पताल में जो मांग है, जो बेड्स की कमी है, वो देखी जा रही है। ज़्यादातर जगहों पे बेड्स तो अवेलेबल हैं, लेकिन जो हॉस्पिटल के स्टाफ हैं, जो नर्सेज हैं, जो वार्ड बॉय हैं, वो डॉक्टर हैं, इनकी कमी अस्पतालों में देखने को मिल रही है। हालांकि ministry of health के साथ ऑक्सीडेंटल oman ने टाई अप किया है और ministry of health को 2.5 मिलियन डॉलर की सहायता देने की घोषणा की है, जिसका उपयोग oman में रहने वाले व्यक्तियों के लिए टीका खरीदने में किया जाएगा। फिलीपींस सरकार ने एक अपडेट जारी किया है कि 7 देशों से आने वाले यात्रियों के लिए प्रतिबंध लगा दिया है और इन 7 देशों में भारत, पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका, oman और यूएई जैसे देश शामिल हैं। B.1.167 जैसे जो वायरस का नया संक्रमण है, इसको रोकने के लिए फिलीपींस सरकार ने कदम उठाया है और उन्होंने बताया कि क्यों ना फिलीपींस के ही नागरिक हों, 15 जून तक किसी को भी आने की परमिशन नहीं है। नागरिक सुरक्षा एम्बुलेंस प्राधिकरण ने एक बयान दिया है कि पिछले साल से इस साल वाहनों में आग लगने की जो घटनाएं हैं वो कम हो चुकी हैं। साल में कम से कम 770 ऐसे घटना सामने आए जब वाहनों में आग लग गई, लेकिन इस साल इसमें 21% की कमी आई है। oman में बाहर से ज़्यादा से ज़्यादा कैसे निवेश लाया जाए, इसके लिए ओमानी सरकार ने 50 नए निवेश के अवसर का उद्घाटन किया है कि इन प्रोजेक्ट्स में आप निवेश कर सकते हैं और जो भी इच्छुक जो निवेशक हैं, जो पैसा लगाना चाहते हैं oman में, वो उनके लिए स्वागत है। वो आइए और पैसे को इन्वेस्ट कीजिए, oman की अर्थव्यवस्था को मजबूत कीजिए और साथ में रोजगार की संभावनाओं को भी बढ़ाइए। दक्षिण अल शर्किया से एक अपडेट आ रही है कि रॉयल एयरफोर्स ने एक नागरिक को एयरलिफ्ट किया है क्योंकि इस व्यक्ति को गंभीर बीमारी थी और तत्काल इलाज की आवश्यकता थी, जिसके चलते रॉयल एयरफोर्स ने एयरलिफ्ट करके पास में स्थित जो अस्पताल है वहां पे इनको एडमिट करा दिया, जहां स्पेशल जो उपचार है इनका स्टार्ट हो गया, इनकी जान को बचाया जा चुका है। oman में गवर्नमेंट ने ओमानी लोगों को जॉब पे रखने की जो प्रक्रिया है, भर्ती प्रक्रिया, उसमें काफ़ी तेज़ी ला दी गई है और जो रक्षा मंत्रालय और साथ में श्रम मंत्रालय के समन्वय से ओमान की शाही सेना में जो रिक्तियाँ थीं, जो वैकेंसी थी, उसके लिए आवेदन मांगे गए हैं। आज से ये आवेदन स्टार्ट हो चुके हैं। यदि कोई ओमानी व्यक्ति इन पोस्ट के लिए योग्य है तो वैकेंसी डाल करके आप ट्राई कर सकते हैं इन जॉब्स के लिए। बांग्लादेश से एक अपडेट आ रही है कि बांग्लादेश में पिछले 24 घंटे में 1710 नए कोविड मामले सामने आए हैं और जो कोविड महामारी का नया वेरिएंट है ये ज़्यादा तबाही न मचाए, इसके लिए बांग्लादेश ने भारत के साथ जो सीमाएं हैं 14 जून तक के लिए बैन को बढ़ा दिया है। जी हाँ, 14 जून तक भारत और बांग्लादेश की सीमाएं बंद रहेंगी। कतर एयरवेज और ओमान एयरवेज ने एक बहुत ही बड़ा कदम उठाया है कि कोड शेयर एग्रीमेंट के तहत 80 से ज़्यादा डेस्टिनेशन पे इन दोनों एयरलाइंसों ने कोड शेयर एग्रीमेंट साइन किया। इसका मतलब ये हुआ कि दोनों एयरलाइंस के पास जो भी यात्री जाएंगे, जो पैसेंजर जाएंगे, उनके पास ज़्यादा चॉइस रहेगी, ज़्यादा से ज़्यादा डेस्टिनेशन के लिए फ़्लाइटें मौजूद रहेंगी। 2020 दिसंबर में इन्होंने कोड शेयर एग्रीमेंट स्टार्ट किया था, लेकिन अभी 80 से ज़्यादा डेस्टिनेशन के लिए कोड शेयर एग्रीमेंट को बढ़ा दिया है। कतर एयरलाइंस ने बताया है कि हम Boston, Miami, New York, Philadelphia, San Francisco और सिएटल के लिए जो फ़्लाइटों की आवृत्ति है वो ज़्यादा करेंगे। सप्ताह में ज़्यादा से ज़्यादा फ़्लाइटें इन डेस्टिनेशन पे ले जाएंगे ताकि यात्रियों को कोई प्रॉब्लम ना हो, उनको हर समय फ़्लाइटों के लिए जो ऑप्शन है वो मिलता रहे। आज के दिन से ओमान में नए कानून को लागू कर दिया जाएगा। जी हाँ, आज है 1 जून। 1 जून से ओमान में प्रवासियों के लिए नए कानून लागू कर दिए जाएंगे। साथ में कंपनियों पे दबाव बनाया जाएगा कि ज़्यादा से ज़्यादा ओमानियों को आप काम पे रखिए, तभी जाकर के आप जो नए परमिट बनवाएंगे प्रवासियों के लिए, उन परमिटों में 25 से लेकर के 50% की छूट मिनिस्ट्री के तरफ से आपको मिलेगी। यदि आप ज़्यादा प्रवासियों को अपने कंपनी में जॉब देंगे तो आपको उनके परमिट बनवाने के लिए ज़्यादा पैसा खर्च करना पड़ेगा। फ्रेंड्स, वीडियो कैसा लगा लाइक करके ज़रूर बताएं और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ओमान से जुड़ी हर अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना और अपनों का ख्याल रखिए। नमस्कार।